हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं India News Sports, मैं हूं ऋतिक। अभी की बड़ी अपडेट आ रही है आईपीएल 2023 से रिलेटेड, वो ये है कि चेन्नई सुपर किंग्स ने बिल्कुल इस रूमर को साफ इनकार कर दिया है, या कह सकते हैं कि जो रविंद्र जडेजा जो कि CSK के ऑलराउंडर हैं, उनके बीच में और CSK के बीच में जो रिफ्ट की रूमर्स आ रही थी, या कह, कहते हैं कि चेन्नई सुपर किंग्स ने पार्ट अपने वेस कर लिए, यानी उनके साथ नाता तोड़ दिया रविंद्र जडेजा के साथ, ये, ये इस न्यूज़ को पूरे तरीके से इनकार कर दिया है चेन्नई सुपर किंग्स ने। और जिस तरीके से उन्होंने कहा कि आईपीएल 2023 में रविंद्र जडेजा इनके साथ यानी चेन्नई सुपर किंग्स के साथ जुड़े हुए मिलेंगे, यानी उन टीम का हिस्सा रहेंगे। और कहीं ना कहीं इसी क्यूरियोसिटी में जब रूमर्स आए थे कि रविंद्र जडेजा ने पूरा नाता तोड़ लिया चेन्नई सुपर किंग्स ने, तो टीम्स कहीं ना कहीं उजागर हो गई थी कि रविंद्र जडेजा हमारी टीम में आने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। चेन्नई सुपर किंग्स ने इस रूमर को बिल्कुल तरीके से इनकार कर दिया। और सबसे पहले जो बाकी टीमों में से दिल्ली कैपिटल थी जिन्होंने अपना हाथ आगे किया था रविंद्र जडेजा को अपने पास बुलाने के लिए, तो चेन्नई सुपर किंग्स ने उनको भी मना कर दिया कि ऐसा कुछ नहीं है, साफ रूमर्स को इनकार कर दिया है। और आईपीएल 2023 से जुड़ी जो और भी बड़ी खबरें सामने निकल के आई हैं कि आईपीएल 2023 का जो ऑक्शन होगा वो मिड दिसंबर यानी 16 दिसंबर से उसकी शुरुआत हो सकती है, ऐसी संभावित खबरें आ रही हैं, या कह सकते हैं BCCI के सूत्रों से आ रही हैं। और कहीं ना कहीं साथ में एक और चीज़ ये है कि जिस तरीके से आईपीएल 2023 होगा वो उसमें जो एक टीम जो होम मैचेस खेलती थी और कुछ अवे मैचेस खेला करती थी, इसी फॉर्मेट में आईपीएल 2023 होगा जैसे कि कोविड से पहले हुआ करता था। और जो आईपीएल ऑक्शन का पर्स है हर टीम के लिए 95 करोड़ तक बढ़ा दिया गया है। तो टीमों के पास एक अपॉर्चुनिटी होगी कि जिस तरह वो प्लेयर्स को और भी ज़्यादा ट्रेड कर सकती हैं, या किसी प्लेयर्स को अपने पास रखना है तो उनकी सैलरी बढ़ा सकती हैं। और कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छी प्ले खबर है बाकी सारी टीम्स के लिए, उनकी मैनेजमेंट के लिए और फ्रेंचाइजीज़ के लिए, खुद के वो जो प्लेयर्स हैं उनको ट्रेड कर सकती हैं और और भी ज़्यादा भरपूर टैलेंटेड प्लेयर्स अपनी टीम का हिस्सा बना सकती हैं। और एक शुभमन गिल से रिलेटेड खबर भी यही आ रही थी कि गुजरात टाइटंस ने भी रिलीज़ कर दिया है शुभमन गिल को, जो कि उन्होंने एक ट्वीट कर दिया था शुभमन गिल की काउंटी में परफॉर्मेंस के बाद। तो कहीं ना कहीं ये भी खबर गुजरात टाइटंस ने इनकार कर दिया। और रूमर्स तो ये भी साफ-साफ कह रहे थे कि रविंद्र जडेजा गुजरात टाइटंस में जाएंगे और शुभमन गिल चेन्नई सुपर किंग्स में जाएंगे, इन दोनों की अदला बदली हो रही है। तो चेन्नई सुपर किंग्स ने इस चीज़ का रूमर भी साफ-साफ इनकार कर दिया। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।